Hello friend, CG PSC HANDWRITTEN NOTES के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चलिए cgtet, शिक्षक भर्ती, ctet तीनों के लिए हम लोग जो पर्यावरण का स्पेशल एक सीरीज चला रहे थे, जिसमें हम लोग एक ही वीडियो में टारगेट किए थे 500 प्लस क्वेश्चनों का आप लोग का कवर करने के। ये 7 तारीख के डेट में हुआ था हम लोग का, तो 500 क्वेश्चन नहीं हो पाए थे, ठीक है, आ, बीच में ही क्लास को बंद करना पड़ गया था, तो उसको कंप्लीट आगे कराएंगे बोले थे, तो आज चलिए उसी के आगे इसको कंप्लीट करेंगे, ठीक है। पर्यावरण का है पूरा कंप्लीट सिलेबस का जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं सभी कवर है, ठीक है। और जिन लोग भी अभी तक हमारे बैच से नहीं जुड़े होंगे देख लीजिएगा, सहायक शिक्षक बैच 699, शिक्षक 799, सहायक शिक्षक शिक्षक दोनों कॉम्बो बैच 1299। जब भी आप देखें तब जुड़ सकते हैं। ये हमारे आपके जब तक पेपर नहीं होगा तब तक के लिए था। ये सारे क्वेश्चन हम लोग ने कर लिए थे, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, जहाँ तक हम लोग ने छोड़ा था उसको आगे बढ़ाएंगे। 500 क्वेश्चनों का टारगेट था, आज पूरा करेंगे, ठीक है। तो लाइव चैट ऑन कर लीजिएगा। चलिए यहाँ तक हम लोग का हुआ था, वायुमंडलीय प्रदूषक गैस कौन सी है करके, सल्फर डाइऑक्साइड, ठीक है। अब यहाँ से आगे कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। 500 प्लस क्वेश्चनों को कवर करने का जो टारगेट है उसको पूरा करना है हमको, ठीक है। पार्ट 2 है, पार्ट 1 अगर आप लोग नहीं देखे होंगे तो जाके देख लीजिएगा, प्ले, प्ले लिस्ट मिल जाएगा या चैनल में आप ढूंढेंगे तो मिल जाएगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं, रेडी हैं आप लोग? एक बार शेयर कर दीजिए अपने व्हाट्सएप स्टेटस में, फिर आगे क्लास करते हैं। चलिए आगे करेंगे तो जो 500 क्वेश्चनों का सेट था उसको कंप्लीट करना है ना। इसमें मैं आपको डायरेक्ट समय नहीं दूंगा, सीधा आप लाइव चैट में आंसर देते जाएंगे या फिर आपको डायरेक्ट आपको देखते जाना है, क्योंकि आंसर इसी में है, ठीक है। आंसर ज़्यादा क्वेश्चन कवर करना है इसलिए आंसर को भी मैं साथ में इसमें मर्ज करवा दिया था। चलेगा, तो यहाँ से क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। वायुमंडलीय प्रदूषक गैस कौन सी है? Sulphur dioxide, oxygen, ozone, nitrogen. तो आपको पता है कि ऑक्सीजन तो नहीं है, ओजोन भी नाइट्रोजन नहीं है। आप काटने की कोशिश किया। किसी बच्चे का कमेंट आया था कि सर तुक्का कैसे लगाए, ctet में 150 में 150 क्वेश्चन cgtet में कैसे सॉल्व कर पाएँ। तो आपको देखिए सेलेक्ट, जहाँ आपको किसी क्वेश्चन में पता है कि ये क्वेश्चन का हमको आंसर नहीं पता, तो अब आपको क्या करना रहता है, इसका जो आंसर उसको एलिमिनेट करना रहता है कि ऑक्सीजन तो हो ही नहीं सकता, नाइट्रोजन भी हमारे लिए प्रदूषक नहीं है, तो ये दो बच गया, बच गया ओजोन या सल्फर डाइऑक्साइड। तो सल्फर डाइऑक्साइड ज़्यादा आपको लग रहा है, दो भी काट लिया आप तो आपको 50% पता चल जाएगा, ठीक है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी सल्फर डाइऑक्साइड, ठीक है। जल्दी जल्दी करेंगे, फास्ट करेंगे, ठीक है। तो लाइव चैट आप लोग ऑन कर लीजिएगा और आंसर तुरंत देते जाइएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, ग्रीन हाउस गैस में सर्वाधिक योगदान किस गैस का है? ध्यान दीजिए कि आपका cgtet, ठीक है, ctet और शिक्षक भर्ती तीनों के लिए काम आएगा ना पर्यावरण का, तो पूरा देखिएगा, अंतिम तक देखिएगा, हो सकता है इससे आपको बहुत बेनिफिट मिले। और लास्ट क्लास में लगभग 3 या 4 क्वेश्चन का आंसर गलत हो गए थे, तो उसको ध्यान दीजिएगा। जल्दीबाजी के चक्कर में थोड़ा सा क्वेश्चन को कवर करने क्वेश्चन कुछ क्वेश्चनों का आंसर गलत हो जाता है जो यहाँ कलेक्शन नहीं करवा पाते, भूल जाते हैं, तो उसको ध्यान दीजिएगा, हाईलाइट कर दीजिएगा। किसी क्वेश्चन के आंसर में आपको लगेगा तो ये गलत है करके, तो ठीक है, क्योंकि चेक नहीं हो पाया, पीडीएफ चेक नहीं हो पाया, इसलिए लास्ट क्लास में भी थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, 3 से 4 क्वेश्चन जो गलत आंसर हो गए थे, ठीक है, उसको ध्यान दीजिएगा। इसमें भी जो क्वेश्चन आपको गलत लगेंगे मैं शुरू में बोल देता हूँ, उसको लास्ट में आप लोग पिन कर दीजिएगा, व्हाट्सअप मैसेज कर दीजिएगा, ठीक है, उसका सुधार करके आपको बता देंगे। चलेगा, आगे क्वेश्चन करते हैं।
ग्रीन हाउस गैस में सर्वाधिक योगदान किस गैस का है? C F C F C, carbon, carbon dioxide, nitrogen gas, methane. तो आपको बताना है ग्रीन हाउस गैस में, ग्रीन हाउस गैस में किसका सबसे ज़्यादा योगदान रहता है? तो किसका रहता है? कार्बन डाइऑक्साइड का याद रखेंगे। Carbon C O two, C O two का सबसे ज़्यादा योगदान रहता है ग्रीन हाउस गैस में। चलिएगा आगे करेंगे, चलिएगा अगला क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन का क्रमांक नहीं, आप लोग ध्यान से देखते जाइएगा, जल्दी जल्दी करेंगे। कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन का प्रमुख स्रोत क्या है? तो कार्बन डाइऑक्साइड सबसे ज़्यादा किससे मेन उत्सर्जित होता है? जीवाश्म ईंधन दहन से, प्राणियों के श्वसन से, ज्वालामुखी क्रिया से, दलदली भूमि से। इनमें से सबसे ज़्यादा किससे, प्रमुख रूप से किससे सी ओ टू गैस उत्सर्जित होती है, आपको ये बताना था। तो किससे होता है? तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है, जीवाश्म ईंधन दहन से सबसे ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड का उत्पादन होता है, ठीक है, उत्सर्जन या उत्पादन बोल सकते हैं, इसी से होता है कार्बन डाइऑक्साइड का जीवाश्म ईंधन के दहन से, ठीक है। चलिएगा आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। अल्पजीवी पूछे ना, ध्यान दीजिए, ग्रीन हाउस गैसों में सबसे अल्पजीवी क्या है बताएंगे। अल्पजीवी सी एफ एस सी, ठीक है, क्लोरोफ्लोरो और आपका है कार्बन, मीथेन, नाइट, नाइट्रस ऑक्साइड। चलिए बताएंगे। तो देखिएगा सबसे अल्पजीवी बोला है तो अल्पजीवी सबसे कम, ठीक है। ग्रीन हाउस गैस में सबसे मेन क्या था? तो मेन तो कार्बन डाइऑक्साइड था, सी ओ टू ऊपर पड़े, सबसे ज़्यादा क्या था? कार्बन डाइऑक्साइड, और सबसे कम में क्या रहता है? मीथेन रहता है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन। सारे देखिए एक एक हम लोग जितना भी क्वेश्चन बन सकते हैं सभी टॉपिक के क्वेश्चन कवर कर रहे हैं। ग्रीन हाउस गैस से जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं सभी आपको करवा रहे हैं, ठीक है। जो आप लोगों ने सुना नहीं होगा ऐसा ऐसा क्वेश्चनों का सेट कराना है ताकि कुछ भी क्वेश्चन आपको लोग का ना छूटे। पूरा वीडियो अंतिम तक देखिएगा, 500 क्वेश्चनों में आपका पूरा कवर हो जाएगा सिलेबस। अगला क्वेश्चन, ग्रीन हाउस गैसों में सर्वाधिक जीवन काल किसका होता है? देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, स्टार लगा लीजिए, आपके बुक में ऐसे क्वेश्चनों का सेट नहीं मिलता, ठीक है। और यही क्वेश्चन अगर आपके पेपर में आ जाते हैं तो आपको लगता है कि नया क्वेश्चन आ गया। सर्वाधिक जीवन काल बोल रहे हैं मतलब जो लंबे समय तक आपका प्रकृति मौजूद रहेगा, सबसे ज़्यादा प्रदूषित करेगा, वो क्या है? कार्बन डाइऑक्साइड है, नाइट्रोजन ऑक्साइड है, मीथेन है, सी एफ सी है। जल्दी बताएंगे किसका जीवन काल सर्वाधिक रहता है, मतलब प्रकृति में ज़्यादा समय तक वो उपयोग रहेगा, तो क्या है? Nitrous oxide. Option number B इसका सही आंसर है, नाइट्रस ऑक्साइड। ध्यान दीजिएगा, तीन चार क्वेश्चन कर लिए हम लोग। सर्वाधिक मात्रा में आपका सी ओ टू रहता है, अल्पजीवी कौन, आ, कौन है? तो आपका मीथेन है, और सर्वाधिक समय तक जिसका जीवन काल कौन सा रहता है? नाइट्रस ऑक्साइड है, ठीक है। चलेगा अगला क्वेश्चन, नाइट्रस ऑक्साइड गैस का सर्वाधिक उत्सर्जन किस उद्योग में होता है? अब नाइट्रस ऑक्साइड, देखिए हम लोग ने देखा कि नाइट्रस ऑक्साइड लंबा समय तक जीवित रहता है, प्रकृति में मौजूद रहता है, ज़्यादा प्रदूषण करता है, ठीक है। तो अब ये बताइए कि नाइट्रस ऑक्साइड गैस सर्वाधिक समय तक जो रहता है वो मतलब उत्सर्जन उसका किस उद्योग से होता है? नायलॉन उद्योग से, सीमेंट उद्योग से, कपड़ा उद्योग से, कागज उद्योग से। जल्दी बताएंगे, फास्ट करेंगे, जल्दी जल्दी करेंगे, थोड़ा सा नेटवर्क इशू हो सकता है, ठीक है, मौसम की वजह से। तो नाइट्रस ऑक्साइड का सर्वाधिक उत्सर्जन किस उद्योग से होता है? तो चलिए इसका आंसर देख लें, ऑप्शन बी नाइलॉन से होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन करेंगे, थोड़ा फास्ट करते हैं। नाइट्रस ऑक्साइड गैस का प्राकृतिक स्रोत क्या है? प्राकृतिक रूप से ये कहाँ से मिलता है नाइट्रस ऑक्साइड? एक तो देख लें हम लोग नाइट्रस ऑक्साइड कहाँ से मिला है, नायलॉन के जो उद्योग होते हैं, जहाँ नायलॉन के रस्सी बनते हैं, नायलॉन के कपड़े बनते हैं, वहाँ होते हैं। वो तो हो गया आपका कृत्रिम रूप से। अब हम लोग देखते हैं प्राकृतिक रूप से ये नाइट्रस ऑक्साइड कहाँ से उत्पन्न होते हैं। चार ऑप्शन आपके मरुस्थलीय मिट्टियों से, शीतकटिबंधीय मिट्टियों से, शीतोष्ण कटिबंधीय मिट्टियों से, उष्ण कटिबंधीय मिट्टियों से। तो बताना है आपको नाइट्रस ऑक्साइड का प्राकृतिक स्रोत क्या है। तो कहाँ से मिलता है नाइट्रस ऑक्साइड? ऑप्शन नंबर डी उष्ण कटिबंधीय मिट्टियाँ, ध्यान रखेंगे इसको, ठीक है, उष्ण कटिबंधीय मिट्टी, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं, आगे क्वेश्चन जल्दी जल्दी करेंगे, फास्ट क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। चलेगा, ओजोन परत को हानि पहुंचाने वाला घरेलू उपकरण कौन सा है? तो कौन सा उपकरण जो ओजोन परत ओ थ्री को हानि पहुंचाता है? कहाँ मिलता है? समताप मंडल मिलता है ना, computer, television, air conditioner, cooler. तो आपको पता है कि सी एफ सी जो निकलता है, ठीक है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ये सबसे ज़्यादा उसको हानि पहुंचाता है। किससे निकलता है? Air conditioner. Option number C इसका सही आंसर है। हमारे घर में जो एयर कंडीशन होते हैं, एसी होते हैं, उससे जो निकलने वाला जो गैस है वो जाके सीधा ओजोन परत को नुकसान पहुंचाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़िएगा, थोड़ा सा ब्लर दिख रहा होगा, क्वालिटी आप लोग सही कर लेंगे या ध्यान से सुनते जाएंगे। पृथ्वी पर इस समय उपस्थित जीवों की उत्तरजीविता सर्वाइवल के लिए सबसे बड़ा खतरा क्या है? मतलब ये कि आपको मतलब सबसे बड़ा खतरा जीवों के लिए सबसे बड़ा खतरा क्या है? विकिरण है, मरुस्थली भवन है, वनों को नष्ट करना, ग्लेशियर्स का पिघलना होगा ना, ग्लेशियर का निर्माण है। चलेगा, चार ऑप्शन है, विकिरण, मरुस्थली भवन, वनों को नष्ट करना, ग्लेशियर का निर्माण। इन चारों में से कौन सा सबसे बड़ा खतरा है जीवों के लिए? जीवों को सर्वाइव करने के लिए, जीने के लिए सबसे बड़ा पृथ्वी पर कौन सा है? तो सबसे खतरा क्या है? तो आपका ऑप्शन नंबर सी, वनों को नष्ट करना, ठीक है। मेन तो यही, इसी से हमको ऑक्सीजन मिलता है, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, वनों को नष्ट करना, ये सबसे बड़ा खतरा है। आगे ध्यान देंगे, कोपेनहेगन, हेगन भी बोलते हैं, कोपेनहेगन किस देश की राजधानी है? डेनमार्क, फिनलैंड, नीदरलैंड, नॉर्वे। तो आपको बताना है कोपेनहेगन किस देश की राजधानी है, जिसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, डेनमार्क की। ध्यान रखेंगे डेनमार्क की राजधानी क्या है, कोपेनहेगन। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, सूखा को नियंत्रित करने में वन कैसे सहायक होता है? जहाँ सूखा पड़ता है तो वहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा वृक्षारोपण करने की सलाह दी जाती है। तो वन कैसे सूखा को नियंत्रित करता है? वन मृदा अपरदन को रोकते हैं, वनों से वर्षा होती है, वनों में अनेक जलीय पौधे मिलते हैं, वन जल आवरण की भांति कार्य करते हैं। तो बताना इनमें चारों में से कौन सा सबसे सटीक आंसर है जो सूखा से संबंधित है, सूखा को रोकेगा। तो सबसे सटीक आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर बी, वनों से वर्षा होती है। जितना ज़्यादा जहाँ घने वन होते हैं, जंगल होते हैं, वहाँ उतनी ज़्यादा वर्षा होती है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे थोड़ा सा ये ब्लर दिख रहा होगा, ठीक है, टाइपिंग का जो फॉन्ट है उसको नहीं ले पाया है, ठीक है, पीडीएफ में। जियो में खाद्य श्रृंखला का समुचित क्रम क्या है? खाद्य श्रृंखला क्रम है ये ऐसे वाला बना हुआ था, ऐसे करके ऐसे ऐसे वाला, ठीक है, वो क्रम नहीं बन पाया है। तो देखिएगा इसमें मैं आपको डायरेक्ट आंसर बता देता हूँ, ये आपको ऐसे ही पता रहेगा कि घास को कौन खाता है, कीट खाता है, कीट को फिर पक्षी खाता है, पक्षी को फिर कौन खाता है, सर्प खाता है। समुचित में तो सबसे सही वाला कौन सा है, ये वाला ऑप्शन नंबर सी इसमें सही है, ठीक है। इसको देख लीजिएगा, बहुत सारे आपको बुक में मिल जाएंगे, क्रम जमाना रहता है तो क्रम को आप लोग धीरे जमा लेंगे, ठीक है। इससे ये पता चला कि इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, तो उस टाइप के क्वेश्चन भी आप सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा। अगला क्वेश्चन, कौन सा मृदा में उपस्थित रहने वाला स्वतंत्र नाइट्रोजन यौगिकीकरण करने वाला बैक्टीरिया है? आपको एक बैक्टीरिया का नाम बताना है, ठीक है, आपको एक बैक्टीरिया का नाम बताना है जो क्या करता है, स्वतंत्र रूप से प्रकृति में नाइट्रोजन का यौगिकीकरण करता है। एजेटोबैक्टर्स, नाइट्रोसोमोनास, राइजोबियम, स्यूडोमोनास। तो आपको बताना है कि कौन सा बैक्टीरिया है जो नाइट्रोजन का यौगिकीकरण करता है। चलिए जल्दी बताएंगे इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए एजेटोबैक्टर्स, ठीक है। तो जो एजेटोबैक्टर्स है वो नाइट्रोजन का यौगिकीकरण करने वाला एक बैक्टीरिया है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सारे जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों का कलेक्शन आपको लेके आए, 500 क्वेश्चन में आपको पूरा सिलेबस कवर करने का पूरा टारगेट है। कौन सा मृदा में उपस्थित रहने वाला स्वतंत्र नाइट्रोजन यौगिकीकरण करने वाला बैक्टीरिया है? ठीक है, वही क्वेश्चन है, तो एजेटोबैक्टर्स, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, एस्ट्रोसेट क्या है? एस्ट्रोसेट क्या आपको बताना है, एस्ट्रोसेट क्या है? हाल में खोजा गया एक द्रुतगामी ग्रह, खगोल विज्ञान संबंधित उपग्रह, एक क्षुद्र ग्रह या मौसम संबंधित अध्ययन हेतु हवाई जहाज। तो आपको बताना है एस्ट्रोसेट क्या है। सुने हैं क्या अभी एस्ट्रोसेट क्या है? तो ये है आपका ऑप्शन नंबर सी, एक क्षुद्र ग्रह है, एस्ट्रो एस्ट्रॉइड, ठीक है, एस्ट्रॉइड भी बोलते हैं। तो एस्ट्रोसेट क्या है? एक क्षुद्र ग्रह, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन, हर प्रकार के हर चैप्टरों के क्वेश्चनों को लाए हैं, मिक्स करके लाए हैं ताकि आपका एकदम परफेक्ट पेपर से पहले आप लोग का एक रिवीजन हो जाए, आपका दिमाग चलने लगे, क्वेश्चन कैसे बना है, आंसर कैसे लिया जा रहा है। चलिएगा अगला क्वेश्चन, किसी तालाब पारितंत्र में कौन से एक प्रकार के जीव एक से अधिक पोषण स्तरों पर पाए जाते हैं? इनमें से कौन सा जीव है? पादप प्लवक, मछलियाँ, प्राणी प्लवक, मेढक, जो कई एक से अधिक उसमें पाए जाते हैं, पोषण स्तरों में पाए जाते हैं। जब खाद्य श्रृंखला हम लोग बनाते हैं, खाद्य श्रृंखला की घास खाया, देखिए जल में क्या हो जाएगा आपका, जो पादप प्लवक हो गया, फिर उसको कौन खाएगा, मेढक खाएगा, मछली खाएगी, फिर ऐसे जो बनाते हैं उसमें एक से ज़्यादा दो में आएगा, जैसे मछली ऐसे करके, मतलब कौन सा ऐसा इन चारों में से है जो दो प्रकार के पोषक स्तरों में पाया जाता है, कॉमन रहता है दो ठो में, तो कौन सा रहता है? तो ऑप्शन में भी मछलियाँ, ठीक है। चलिएगा आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन।
भारत में भौगोलिक क्षेत्र में कितने प्रतिशत भारत पर वन लगे हैं, इसको थोड़ा सा आपका करेंट का लीजिएगा। बाकी ये पिछले साल के करेंट के क्वेश्चन का आंसर का लिया गया है, तेईस दशमलव फिफ्टी फोर परसेंट है, twenty three point five four प्रतिशत, ठीक है, two three point five four. तो इसको ध्यान रखिएगा, इसको नए जो लेटेस्ट डाटा रहेगा उसको देख लीजिएगा। बाकी इसी के लमसम है अभी तेईस दशमलव पाँच चार, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। विश्व का एकमात्र कार्बन मुक्त देश कौन सा है? ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। विश्व का केवल एकमात्र कार्बन मुक्त देश कौन सा है? Sweden, New Zealand, Finland, Canada. कौन सा है? जल्दी जल्दी करते हैं। कौन सा है? तो आपका स्वीडन, याद रखेंगे स्वीडन। विश्व का एकमात्र कार्बन मुक्त वाला देश कौन है? स्वीडन। अगला क्वेश्चन, GSLV शब्द का पूर्ण रूप क्या है? G S L V, G S L V का पूर्ण रूप क्या है? Geosynchronous satellite launch vehicle, globe satellite link vehicle, geo stationary solar light vehicle, उपयुक्त में से कौन नहीं। तो अभी आप लोग ने पढ़ा होगा कि चंद्र जो चाँद पे गए थे, ठीक है, तो उसमें ये प्रयोग हुआ था जी एस एल वी। ये आपका जियो सिंक्रोनस, जी ए नहीं रहता, ये जियो भी रहता है, ध्यान दीजिएगा इसको। जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल का नाम रहता है जी एस एल वी, ठीक है। चलेगा, चंद्रयान में प्रयोग किया गया था ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला आपकी स्क्रीन पे है, टेलीविजन रिमोट कंट्रोल किस प्रकार की तरंगों का उपयोग करता है? आप लोग देखे हो टीवी, टीवी का जो रिमोट होता है वहाँ पे एक लाइट लगा होता है, यहाँ से आप जैसे टीवी में बटन दबाते हो लाइट एक बार ब्लिंक करता है और जाकर टकरा कर उससे वर्क करने लगता है। जो भी आप यहाँ पे इंस्ट्रक्शन देखो वहाँ वो पहुँच जाता है। तो किस प्रकार के तरंगों का उपयोग करता है? अवरक्त तरंग, एक्स किरण, गामा किरण, दृश्य किरण। तो किसका प्रयोग करता है? जो टीवी हो गया, रिमोट, किसी भी रिमोट में रहता है, तो वो कहते हैं अवरक्त किरणों का। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। मैं फिर से आपको एक बार याद दिला देता हूँ कि अगर जल्दबाजी में कोई क्वेश्चन का आंसर गलत मैं बता दूंगा या गलत टाइप हो गया रहेगा तो आप लोग उसको कमेंट कर दीजिएगा, लास्ट में उसको हम लोग देख लेंगे, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, निम्नलिखित में किस पेड़ को पर्यावरण के लिए खतरा माना जाता है? तो पर्यावरण का दुश्मन किस पेड़ को कहा जाता है? नीलगिरी को, लो को, अमलस ताल को या बबूल को? तो पर्यावरण का सबके लिए खतरा कौन से पेड़ को माना जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा आप लोग का नीलगिरी को। याद रखेंगे नीलगिरी जो पेड़ होता है उसको पर्यावरण के लिए खतरा माना जाता है, ठीक है। चलिए जल्दी जल्दी क्वेश्चन करते हैं, ज़्यादा एक्सप्लेनेशन पे नहीं जाना है क्योंकि हमको question number of question cover करने हैं। पाँच सौ क्वेश्चनों में हम लोग पूरा सिलेबस कवर करने वाले हैं। ग्रीन हाउस प्रभाव अधिकतर किसके कारण होता है? ओजोन परत के कारण, वातावरण में नमी के कारण, इंफ्रा लाल विकिरण के कारण, वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड के कारण। तो ग्रीन हाउस प्रभाव का अधिकतर किसके कारण, सबसे ज़्यादा बताना है आपको अधिकतर किसके कारण ग्रीन हाउस प्रभाव होता है। तो कोई आपको पता ही होगा, कार्बन डाइऑक्साइड बोले थे शुरू में ही पढ़े थे, सी ओ टू की सबसे ज़्यादा मात्रा पाई जाती है, यही तो सबसे ज़्यादा प्रभावित करेगा ना। तो वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा सबसे ज़्यादा जैसे ही बढ़ते जाते ग्रीन हाउस प्रभाव वहाँ पे ज़्यादा क्रियाशील होने लगता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, निम्नलिखित में किसने एजेंडा 21 को अपनाया? एजेंडा 21 किससे संबंधित है ये बताना है मेन आपको। क्योटो प्रोटोकॉल, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, सतत विकास पर शिखर सम्मेलन, पहला विश्व शिखर सम्मेलन। तो आपको बताना है एजेंडा 21, ठीक है, किसने अपनाया था? एजेंडा 21 किससे संबंधित है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, पहला पृथ्वी शिखर सम्मेलन, ठीक है। एजेंडा 21 को किसने अपनाया था? पहला पृथ्वी शिखर सम्मेलन में, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है? आपको बताना है कौन सा ग्रीन हाउस गैस नहीं है। तो ग्रीन हाउस गैस कौन से नहीं है? तो देखिए काटना शुरू किया करें, कार्बन डाइऑक्साइड सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है, तो ये तो है, ठीक है। नाइट्रस ऑक्साइड, मीथेन, नाइट्रोजन। चलिए बताइए, जल्दी बताएंगे। देखिए ये भी पाया जाता है, ये भी पाया जाता है, ये नाइट्रोजन नहीं पाया जाता। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए नाइट्रोजन, ठीक है। सभी पढ़ चुके हैं, अगर आप लोग लाइन से अगर क्वेश्चन देख रहे होंगे तो आपको क्लियर होते जा रहा होगा, एक दूसरे से लिंक रहता है। सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन ऑक्साइड लंबे समय तक रहता है, ठीक है। सबसे कम मात्रा अल्पजीवी कौन सा? मीथेन है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, सारे क्वेश्चन को उसमें पढ़ लिए थे इसीलिए आसान हो गया कि नाइट्रोजन के बारे में नहीं पढ़े, इसलिए वही आएगा आंसर, ठीक है। चलेगा अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, निम्नलिखित में कौन सा सतत विकास के दृष्टिकोण से भारत में बिजली पैदा करने का सबसे अच्छा स्रोत है? तो भारत में अगर हमको बिजली पैदा करना है सतत विकास के तहत तो कौन सा उपयोग करेंगे? परमाणु ऊर्जा, कोयला, खनिज तेल और गैस, हाइड्रो बिजली। तो बताना है भारत के लिए जब बात करना है तो भारत में क्या है? तो भारत में आपका हाइड्रो बिजली चलेगा, मतलब जल से जो चलता है ना, ठीक है, बड़े बड़े बांध बने हैं, ठीक है, उससे अगर हम लोग बिजली पैदा करते हैं तो वो भारत के लिए उपयुक्त है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, जीवाश्मी ईंधनों के प्रयोग से वायुमंडल में किस गैस की मात्रा में वृद्धि होती है? तो हम जब जीवाश्म ईंधनों का प्रयोग करते हैं तो सबसे ज़्यादा किस गैस की मात्रा में वृद्धि होती है? ये भी क्वेश्चन हम लोग ने पहले पढ़े हैं। देखिए एक क्वेश्चन एक ही रहता है, उसको कई रूपों में प्रदर्शित किया जाता है। हम लोग ने पढ़ा था कि जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस है वो सबसे ज़्यादा किससे निकलती है, तो जीवाश्म ईंधनों से पढ़े थे, तो इसका आंसर तो वही आएगा ना, तो ऑप्शन नंबर बी इसका कार्बन डाइऑक्साइड आएगा। देखिएगा, इसीलिए आपको ये 500 सेटों का क्वेश्चन को पूरा करने की आवश्यकता है, ठीक है। क्वेश्चन वही रहते हैं, उसको घुमा फिरा के अलग अलग पैटर्नों में प्रदर्शित किया जाता है, ठीक है। इससे पहले हम लोगों ने पढ़ा था कार्बन डाइऑक्साइड सर्वाधिक उत्पादन किससे होता है, जीवाश्म ईंधनों से। अब वही चीज़ को घुमा पूछ दिया, जीवाश्म ईंधनों के प्रयोग से वायुमंडल में किस गैस की मात्रा में वृद्धि होती है, तो कार्बन डाइऑक्साइड। चलिए आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन, रामसर सम्मेलन किसके संरक्षण से जुड़ा है? गीली भूमि, वन, शुष्क भूमि, जैव ईंधन। तो आप सभी को पता है जो रामसर सम्मेलन है वो गीली भूमि ऑप्शन नंबर ए से संबंधित है, ठीक है, जिसको आर्द्र भूमि भी बोला जाता है ना, ठीक है, याद रखिएगा, गीली भूमि बोले या आर्द्र भूमि दोनों आपके रामसर से समझौता सम, ठीक है, संरक्षण से संबंधित है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, जानवरों और पौधों की प्रजातियों की सबसे बड़ी विविधता पाई जाती है किसमें? जानवरों और पौधों की सर्वाधिक विविधता कहाँ पाई जाती है? भूमध्य रेखीय वन में, रेगिस्तान और सवाना में, तापमान और पर्णपाती वन में, उष्णकटिबंधीय नम वन में। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? चलिए जल्दी बताएंगे आप लोग। तो इसका सही आंसर है भूमध्य रेखीय वन में। तो जो सर्वाधिक जैव विविधता किसमें पाई जाती है? तो याद रखिएगा भूमध्य रेखीय वन, ऑप्शन नंबर ए हमारा सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, एक खाद्य श्रृंखला में पौधों द्वारा उपयोग की जाने वाली सौर ऊर्जा केवल कितनी होती है? तो एक खाद्य श्रृंखला में पौधों द्वारा उपयोग की जाने वाली सौर ऊर्जा केवल कितनी होती है? एक परसेंट, ठीक है, दस परसेंट, जीरो दशमलव जीरो एक परसेंट, जीरो दशमलव एक परसेंट। चलिए बताएंगे, पौधों द्वारा पूछा गया ना, ध्यान दीजिएगा, यहाँ क्वेश्चन थोड़ा सा कठिन लेवल पे है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एक परसेंट। यहाँ दस परसेंट का नियम वाला नहीं है ना क्वेश्चन, ध्यान रखिएगा। खाद्य श्रृंखला में पौधों द्वारा बोल रहा है सीधा, सबसे पहले पौधा सौर ऊर्जा का कितना परसेंट है? एक परसेंट, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। किसी भी क्वेश्चन के आंसर में आपको डाउट होगा या आपके बुक में कुछ और आंसर दिया होगा तो हमारे व्हाट्सअप नंबर नोट कर लीजिएगा, पचहत्तर तिरासी छियासी चवालीस इकसठ। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और किसी भी क्वेश्चन में आपको लगे कि आंसर गलत बता दिए सर बोल के तो उसको भेज दीजिएगा, ठीक है। चलिएगा आगे देखते हैं। टी वह दो अलग समुदायों के बीच संक्रमणकालीन क्षेत्र के रूप में जाना जाता है। कौन सा, जैसे एक आपका क्षेत्र ये हो गया, एक क्षेत्र आपका ये हो गया, तो ये दोनों का जो बीच का आता है उसी को पूछा उसको किस रूप में जाते हैं? इकोटोन, पारिस्थितिकी, एक केड़े, पारिस्थितिको। तो आपको पता है इसको क्या बोलते हैं, इकोटोन के नाम से जाना जाता है। दो पारिस्थितिक हैं, एक पारिस्थितिक ये पारिस्थितिक ये, दोनों बीच में जो संक्रमणकालीन क्षेत्र रहता है उसको हम लोग इकोटोन के नाम से जानते हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। चलिएगा अगला क्वेश्चन देखते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, ग्लोबल 500 अवार्ड किस क्षेत्र में उपलब्धि के लिए दिया जाता है? जनसंख्या नियंत्रण के लिए, आतंकवाद के खिलाफ आंदोलन के लिए, नशीले पदार्थों के खिलाफ आंदोलन के लिए, पर्यावरण संरक्षण के लिए। आपको बताना है ग्लोबल 500 अवार्ड किस क्षेत्र में उपलब्धि के लिए दिया जाता है? जनसंख्या नियंत्रण, आतंकवाद, नशीले पदार्थ, पर्यावरण संरक्षण। जल्दी बताएंगे इसका आंसर क्या होगा। तो ग्लोबल 500 अवार्ड आपको याद रखना है पर्यावरण संरक्षण के लिए दिया जाता है। इसका ऑप्शन नंबर डी सही है, पर्यावरण संरक्षण। चलेगा अगला क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं, जल्दी जल्दी करेंगे। अगला क्वेश्चन है, जैव विविधता की हानि के क्या कारण है? जैव विविधता किस कारण हानि होती है? जंगलों के विनाश के कारण, पर्यावरण प्रदूषण के कारण, जीव के प्राकृतिक बहिष्कृत का विनाश के कारण, उपरोक्त सभी। तो देखिएगा जैव विविधता आपको पढ़ के ही समझ में आ गया कि उपरोक्त सभी के कारण ही तो जैव विविधता हानि होगी, ठीक है। चलेगा अगला क्वेश्चन करते हैं, जल्दी जल्दी करेंगे थोड़ा फास्ट। परितंत्र में स्थायी जीव समूह क्या कहलाता है? जो स्थायी जीव समूह होता है परितंत्र में उसको क्या कहते हैं? उत्तराधिकार, सीरियल, चरमोत्कर्ष, इकोटोन। जल्दी बताइएगा।
तो क्या कहते हैं, तो इसको बोलते हैं इकोटोन, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा, ठीक है। स्थायी जीव समूह जो कहलाता है उसको क्या बोलते हैं, इकोटोन कहलाता है। इसको और पढ़े थे एक बार, ये दोनों के बीच का जो ये रहता है ये वाला इकोटोन आता है, संक्रमण क्षेत्र को इकोटोन बोलते हैं। तो स्थायी जीव समूह जो क्या कहलाता है, इकोटोन कहलाता है। चलिएगा अगले देखते हैं, अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा पारिस्थितिक स्थिरता बनाए रखने में सहायक नहीं है। देखिए अभी पारितंत्र के क्वेश्चन कर रहे हैं, हर चैप्टर वाइज हम लोग क्वेश्चन कवर कर रहे हैं, तो पूरा अंतिम तक बने रहिएगा ताकि आपका कोई भी चैप्टर ना छूटे, ठीक है। चलिए, पारिस्थितिक तंत्र विविधता, होमोस्टैटिक तंत्र, पारिस्थितिकी तंत्र जटिलता, पारिस्थितिक तंत्र एकरूपता। आपको बताना है कि निम्नलिखित में कौन सा पारिस्थितिक स्थिरता बनाए रखने में सहायक नहीं है। बोला जहां नहीं दिखे गोला घेर लिया करो, निगेटिव आंसर आपको बताना है। इनमें कौन सा सहायक नहीं, तो हमारा है ऑप्शन नंबर डी, पारिस्थितिक तंत्र एकरूपता। एकरूपता ये बस आपका सहायक नहीं, बाकी ये तीनों पारिस्थितिक जो पारिस्थितिक स्थिरता बनाए रखने में सहायक है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, निम्नलिखित में कौन सा जल प्रदूषक नहीं है, कौन सा जल को प्रदूषित नहीं करता ये बताना है। Sulphur dioxide, zinc, copper, nickel. तो कौन सा आपका जल प्रदूषक नहीं है ये बताना है आपको। चलिए जल्दी जल्दी आंसर करेंगे। तो जल प्रदूषक कौन सा नहीं है इसमें, तो इसमें ठीक है कॉपर है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी है कॉपर है, ये टाइपिंग मिस्टेक है। ऑप्शन नंबर सी कॉपर आपका जल प्रदूषक नहीं, बाकी का सल्फर डाइऑक्साइड भी जल को प्रदूषित करता है, ठीक है। जो अम्ल वर्षा होती है उसमें सल्फर डाइऑक्साइड की मात्रा रहती है, जिंक भी हो गया, निकिल भी हो गया, ये सभी जल प्रदूषक हैं, लेकिन जो कॉपर है ये जल प्रदूषक नहीं है। चलिएगा अगला क्वेश्चन देखते हैं। 500 क्वेश्चनों का सेट हम लोग कंप्लीट करना है, तो जल्दी जल्दी करते जाते हैं, ठीक है। पर्यावरण के सभी चैप्टरों को मिला के 500 क्वेश्चन सेट कर रहे हैं, पूरा अंतिम तक देखिएगा। अम्लीय वर्षा किसके द्वारा वायु प्रदूषण के कारण होती है? जो अम्लीय वर्षा है किसके द्वारा वायु प्रदूषण के कारण होती है बताइएगा। नाइट्रस ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड, मतलब कौन सा गैस है जो वायु को प्रदूषित करेगा, फिर ये जाके वायु प्रदूषित रहेगा, उसमें जब वर्षा होगी पानी गिरेगा तो वायु प्रदूषण के संपर्क में आएगा, फिर उसके साथ जो नीचे पानी आएगा तो वो अम्लीय हो जाएगा। किसके कारण? Nitrous oxide, sulphur dioxide, carbon dioxide, carbon monoxide, methane. तो आप सभी को पता है जो अम्लीय वर्षा होता है उसमें आपका option number A nitrous oxide और सल्फर डाइऑक्साइड ये दोनों पाए जाते हैं, तो यही तो भाई उसको प्रभावित करेगा, यही जो वायु में मिला रहता है, इसीलिए वायु से जब जल होकर गुजरता है तो ये इसके साथ आ जाता है, तो जो उसकी जल की जो अम्लता है उसको बढ़ा देता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है, नाइट्रस ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड। चलिए अगला क्वेश्चन करेंगे। अगला क्वेश्चन है, जीव अपना भोजन दूसरों से प्राप्त करने के लिए किस शब्द का प्रयोग करते हैं? ऐसे जीव जो दूसरों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं, ठीक है, वो किस शब्द का यूज करते हैं उसके लिए? ऑटोट्रॉप्स, विषमपोषी, सिंथेसाइजर, निर्माता।
निर्माता तो काट ही दीजिए, विषमपोषी भी काट दीजिए, बताइए इन दोनों में से क्या आएगा। इसका सही आंसर हो जाएगा विषमपोषी। अच्छा विषमपोषी है इसका आंसर है ना, ध्यान दीजिए। अच्छा क्वेश्चन क्या बोला था, जो दूसरों से भोजन प्राप्त करते हैं वो विषमपोषी बोलता है या परपोषी भी बोला जाता है, परपोषी, ठीक है, ये थोड़ा कंफ्यूजन वाला शब्द था। परपोषी रहता है तुरंत पकड़ लेते, परपोषी बोले या विषमपोषी, जो दूसरे भोजन प्राप्त करते हैं उसको परपोषी या विषमपोषी बोला जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन, ओजोन परत प्रतिबंधित करता है किस चीज़ को? ओजोन परत क्या चीज़ को रोकता है? परावैगनी विकिरण को, एक्सरे और गामा किरण को, इंफ्रारेड विकिरण को, दृश्यमान प्रकाश को। तो जो ओजोन परत होता है वो किसको रोकता है? जल्दी आंसर करेंगे, किसको रोकता है? बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए, परावैगनी विकिरणों को। जो ओजोन परत होता है परावैगनी विकिरणों को रोकता है। अगर आप आंसर नहीं दे पा रहे होंगे तो एक बार सुनते रहिए, मन में आंसर किया करें, तुरंत क्वेश्चन जैसे पढ़ता हूँ क्या आएगा तो मन में आप बोल के देखा कि ये आएगा, फिर चेक कर लिया करें वो सही है कि गलत। पारितंत्र के जैविक घटकों में उत्पादन तंत्र है। उत्पादन बोला जो उत्पादन कौन करता है, तो कौन करेगा? हरे पौधे, बाघ, गाय, मोर। आपको पता है उत्पादन कौन करेगा, हरे पौधे ही करेंगे, ठीक है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है, कहाँ पाई जाती है सर्वाधिक जैव विविधता? अभी हम लोग पढ़े थे, उष्णकटिबंधीय पढ़े थे ना, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, उष्णकटिबंधीय वर्षा वाले वन। देखिए क्वेश्चन वही रहते हैं, बस उसका पैटर्न चेंज हो जाता है। बार बार मैं बोल रहा हूँ कॉन्सेप्ट आपका क्लियर है, 500 क्वेश्चनों का सेट आप लोगों ने देखा है, तो क्वेश्चन कहीं से भी आए आप लोग उस कॉन्सेप्ट को लगा के आंसर कर पाएंगे। निम्नलिखित में किसे दुनिया के फेफड़े के रूप में नामित किया गया है? तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, नया क्वेश्चन है। दुनिया के फेफड़े के नाम से किसको नामित किया गया है? भूमध्य रेखीय सदाबहार वन को, टैगा वन को, मध्य अक्षांश मिश्रित वन को, मैंग्रोव वन को। तो दुनिया का फेफड़ा किसको बोला जाता है? तो ऑप्शन नंबर ए, भूमध्य रेखीय सदाबहार वन को दुनिया के फेफड़े के रूप में नामित किया गया है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कृत्रिम पारितंत्र के द्वारा दर्शाया गया है, किसको कृत्रिम पारितंत्र के द्वारा दर्शाया गया है? एक्वेरियम, कृषि भूमि, मछली पालन टैंक, चिड़ियाघर। तो कृत्रिम पारितंत्र के रूप में देखिए कृषि भूमि तो भूमि है, ठीक है, चिड़ियाघर को भी बसाते हैं लेकिन वो कृत्रिम रूप से पारितंत्र के अंतर्गत नहीं आता, एक चैन बनना चाहिए पूरा, तो क्या आ जाता है, एक्वेरियम को लिया जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है, ठीक है। कृत्रिम पारितंत्र द्वारा दर्शाया गया है एक्वेरियम, ठीक है, ये भी आएगा लेकिन एक्यूरेट सही सबसे सटीक में एक्वेरियम आता है क्योंकि उसमें पूरा हर चीज़ कृत्रिम रूप से रहता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। निम्नलिखित में कौन सा एक भूवैज्ञानिक चक्र का हिस्सा है? भूवैज्ञानिक चक्र का कौन सा हिस्सा है? हाइड्रोलॉजिकल चक्र, नाइट्रोजन चक्र, हाइड्रोजन चक्र, कार्बन चक्र। तो आपको बताना है निम्नलिखित में कौन सा भूवैज्ञानिक चक्र है। भूवैज्ञानिक चक्र कौन सा है आपको बताना है, तो ये है हाइड्रोलॉजिकल चक्र।
ठीक है, क्या होता है क्या होता है इस पर अभी चर्चा नहीं कर पाएंगे, थोड़ा सा 500 क्वेश्चन कवर करना जरूरी है, इसलिए आगे बढ़ें। बस आप लोग क्वेश्चन ध्यान से देखते जाइए, आंसर आपको याद होते जाएंगे। ठीक है, तो भूलॉजिकल चक्र किसको बोला जाता है? हाइड्रोलॉजिकल चक्र को, भूवैज्ञानिक चक्र ना। चलेगा, अगले क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखते हैं। बायोमास में निम्नलिखित में कौन सी ऊर्जा का सबसे अधिक उपयोग किया जाता है? बायोमास में ज्वारीय ऊर्जा, भूतापीय ऊर्जा, सौर ऊर्जा, परमाणु ऊर्जा। तो बायोमास में सबसे ज़्यादा किस ऊर्जा का उपयोग करते हैं? तो वो सौर ऊर्जा का। बायोमास में याद रखेंगे सौर ऊर्जा का उपयोग सबसे ज़्यादा करते हैं। अगला क्वेश्चन, अठारह सौ छियासठ में पारि-, पारिस्थितिकी शब्द गढ़ा गया था, किसने गढ़ा था? अठारह सौ छियासठ में पारिस्थितिक शब्द सभी को पता होगा ना, अर्नेस्ट हैकल है ना। ठीक है, अर्नेस्ट हैकल, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। अठारह सौ छियासठ में पारिस्थितिकी शब्द किसने दिया था? अर्नेस्ट हैकल ने। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा ओजोन गठन से संबंधित है? ओजोन के गठन से संबंधित कौन सा है? प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया, प्रकाश रासायनिक प्रक्रिया, क्रेमोसिंथेसिस प्रक्रिया, हाइड्रोलिसिस प्रक्रिया। तो आपको बताना है ओजोन का जो गठन है वो कैसे होता है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी प्रकाश रासायनिक प्रक्रिया। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है प्रसा-, प्रकाश रासायनिक प्रक्रिया। चलिए अगला क्वेश्चन, सौर विकिरण सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है किस चीज में? जल चक्र में, नाइट्रोजन चक्र में, कार्बन चक्र में, ऑक्सीजन चक्र में। तो सूर्य का जो किरणें होती है सौर विकिरण, वो किसमें सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? थोड़ा सा ब्लर दिख रहा होगा, ठीक है, जल्दी जल्दी करेंगे आंसर, आप लोग जल्दी जल्दी मन में देते जाइए। तो क्या होगा इसका? जल चक्र में। तो जो सौर विकिरण का सबसे महत्वपूर्ण भूमिका किसमें निभाता है? जल चक्र में। अगला क्वेश्चन, हरित विकास के लेखक हैं। हरित विकास के लेखक कौन है? M J Bradshaw, M Nicholson, W M Adams, R H V Whittaker. बताइए हरित विकास के लेखक कौन है? तो ये है आपका option number C W M Adams. ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर ध्यान रखिएगा। हरित विकास के लेखक कौन है? W M Adams. अगला क्वेश्चन, लाइकेन किसका सर्वोत्तम चू-, अ, सूचक है? जो लाइकेन पौधा होता है रोड के किनारे लगाया जाता है, उससे क्या हमको क्या पता चलता है? वही क्वेश्चन को घुमा के पूछा गया है, लाइकेन किसका सर्वोत्तम सूचक है? तो लाइकेन क्या चीज़ को बताता है? ध्वनि प्रदूषण बताता है कि मृदा प्रदूषण को, जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण। जल्दी आंसर करेंगे, लाइकेन किसका सर्वोत्तम सूचक है? तो किसका है? तो आपको सभी को पता है कि वायु प्रदूषण का है, रोड के किनारे लगाया जाता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। पारिस्थितिकी तंत्र बोला है इस बार, वहाँ पारिस्थितिकी बोला था या पारिस्थितिकी तंत्र बोला है। शब्द किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? A G Tansley, E P Odum, G Mendel, C C Park. या वहाँ पारिस्थितिकी पूछा जाए, पारिस्थितिक तंत्र पूछा जाए, किसका है? तो option number A, A G Tansley का है, आप सभी को पता होगा ना। चलिए आगे बढ़ते जाते हैं, जल्दी जो पता है उसमें ज़्यादा समय नहीं देंगे ना, जल्दी जल्दी करेंगे ताकि हमारा जो 500 क्वेश्चनों का सेट है वो आज कवर हो जाए। पारिस्थितिकी तंत्र शब्द किसके द्वारा प्रतिपादित किया? तो option number A, A G Tansley. चलेगा अगला, एशिया में मैंग्रोव वन बड़े पैमाने पर केंद्रित है कहाँ?
मैंग्रोव वन कहाँ है एशिया में? फिलीपींस, इंडोनेशिया, मलेशिया, भारतीय। तो बताना है आपको कहाँ है। तो सबसे ज़्यादा कहाँ है? इंडोनेशिया में। याद रखें मैंग्रोव वन सबसे ज़्यादा कहाँ है? इंडोनेशिया में है। अगला क्वेश्चन, पर्यावरण के जैविक घटक में शामिल नहीं है। देखिए नहीं जहाँ पूछता वहाँ मैं गोला लगाना नहीं बोलता हूँ, ठीक है। सूक्ष्म जीव प्रणाली है, संयंत्र प्रणाली, पशु प्रणाली, मिट्टी प्रणाली। तो जैविक घटक बोला तो जैविक घटक में आप लोग का कौन सा नहीं आता, जैविक अजैविक दो में के हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन को आप लोग को स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, इसका आंसर आप लोग बताइएगा। ये थोड़ा सा विवादित वाला क्वेश्चन में जाएगा, ठीक है। दावा पत्ती आप लोग करेंगे, मुझे पता है। मीडिया प्रणाली क्यों लिया गया है, कैसे लिया गया, तो इसको आप लोग खोजेंगे। स्क्रीनशॉट लीजिए इस क्वेश्चन का। पर्यावरण के जैविक घटक में शामिल नहीं है, क्यों मीडिया प्रणाली यहाँ पे आंसर लिया गया, इसको आप लोग बताएंगे कि ये सही है कि गलत है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, कुछ क्वेश्चनों को आपको होमवर्क दूंगा ताकि आप लोग उसका एनालिसिस करें तो आपको उसका एग्जैक्ट रीजन पता चले। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय पर्यावरण अनुसंधान संस्थान कहाँ है? पर्यावरण अनुसंधान संस्थान कहाँ है? देहरादून, नई दिल्ली, जयपुर, नागपुर। तो पर्यावरण अनुसंधान संस्थान क्या है? तो ऑप्शन नंबर डी नागपुर में है। राष्ट्रीय पर्यावरण अनुसंधान, अनुसंधान शब्द देखेंगे तो आपका पर्यावरण अनुसंधान बोलेगा नागपुर में, ध्यान रखिए। वन वाला बोलेगा देहरादून में, ठीक है। वन का बोलेगा देहरादून में है। पर्यावरण अनुसंधान संस्थान बोला नागपुर में, नीरी, नीरी करके है। अगला क्वेश्चन, वह सी एफ सी के उपयोग हैं। C F C, C F C का उपयोग कहाँ का होता है? इंसुलेटर में, एरोसोल प्रणोदक में, रेफ्रिजरेटर में, उपरोक्त सभी में। सी एफ सी जो ओजोन पर नुकसान पहुंचाता है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, इसका उपयोग कहाँ होता है? तो सभी में होता है, याद रखिएगा। इंसुलेटर में भी होता है, एरोसोल प्रणोदक में भी होता है, रेफ्रिजरेटर में भी होता है, उपरोक्त सभी में। चलिए अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन से आवश्यक अधात्विक खनिज है आ, जो आवश्यक है पृथ्वी पे जीवन के लिए, ठीक है। तो कौन सा है? तो देखिएगा ऑप्शन में सीधा मैं बता देता हूँ, ज़्यादा समय नहीं लेते इसमें। ऑप्शन में ए कोयला, सिलिका, मिट्टी, सीमेंट, ये अधात्विक है ना, अधात्विक खनिज, ठीक है। तो कोयला, सिलिका, मिट्टी, सीमेंट। चलेगा अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारत में आदर्श रूप से वन भूमि का अनुमानित प्रतिशत कितना है? भारत में आदर्श वन भूमि कितना है? बताया था इसको आपको करेंट के अनुसार देखना रहता है। बाकी थर्टी थ्री परसेंट आदर्श रूप में बोला है। देखिए मेन पूछा कितना परसेंट है तो आपको पढ़े थे तेईस दशमलव कुछ पढ़े थे। यहाँ बोला आदर्श रूप में कितना होना चाहिए भारत में, तो तैंतीस परसेंट वन होने चाहिए। आदर्श रूप में वन कितने होने चाहिए भारत के कुल भूमि का? तैंतीस परसेंट, थर्टी थ्री परसेंट आपका होना चाहिए, ठीक है। चलेगा आगे बढ़ते जाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक पारिस्थितिक तंत्र में आपस में जुड़ी हुई श्रृंखलाओं की एक विस्तृत संख्या मिलकर एक क्या बनाती है? मतलब अलग अलग जो पारिस्थितिक तंत्र है वो मिलकर क्या बनाती है? खाद्य श्रृंखला, वेब भोजन, कार्बन चक्र, नाइट्रोजन चक्र। तो आपको पता है कि जो अलग अलग पारिस्थितिक तंत्र में आपस में जो श्रृंखलाएं होती है एक साथ जुड़ के खाद्य श्रृंखला या खाद्य वेब भी बोला जाता है, वेब भोजन बोला जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर, वेब भोजन या खाद्य वेब, वेब मतलब जाल भी बोला जाता है, खाद्य जाल।
जाल भी बोला जाता है ना, खाद्य जाल याद रखेंगे, जाल शब्द ज़्यादा देता है, वेब दे देगा तो आप कंफ्यूजन हो जाएंगे, ठीक है। जो श्रृंखलाएं मिलके आपस में जो श्रृंखलाएं होती है खाद्य श्रृंखलाएं, वो मिलकर क्या बनता है, तो खाद्य जाल बनता है, ठीक है। तो इसको ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन को। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इनमें से कौन सा तत्व दुनिया में वाणिज्यिक ऊर्जा खपत का सबसे बड़ा स्रोत माना जाता है? तो बताना है आपको इनमें से कौन सा तत्व दुनिया में वाणिज्यिक ऊर्जा खपत का सबसे बड़ा स्रोत है? नाभिकीय, प्राकृतिक गैस, तेल, कोयला। तो वाणिज्यिक रूप में, व्यापारिक रूप से सबसे ज़्यादा किसका खपत होता है? तेल का होता है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इनमें से कौन सा वन उत्पादकों के, उत्पादकों के प्रत्यक्ष उपयोग को संदर्भित नहीं करता? वन उत्पाद के प्रत्यक्ष उपयोग को प्रदर्शित नहीं करता। वन जो उत्पाद, वनों से जो उत्पाद प्राप्त होता है उसको वन उत्पाद बोलते हैं, तो उसका प्रत्यक्ष प्रयोग किसमें नहीं हो रहा है? चरने के लिए घास, ये तो हो ही रहा है। गोंद और रेजिन, दवा, टोकरियों के लिए बांस, तो किसमें प्रत्यक्ष रूप से नहीं प्रयोग होता? प्रत्यक्ष रूप से किसमें नहीं हो रहा है? गोंद और रेजिन में, ठीक है। बाकी चरने के लिए घास से प्रत्यक्ष रूप से प्रयोग होता है, दवा डायरेक्ट जड़ी बूटी कूट के बनाते हैं, टोकरियों से बांस बनाते हैं, लेकिन गोंद और रेजिन के लिए उसको थोड़ा सा प्रोसेस करना पड़ता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। ब्लर दिखेगा थोड़ा सा, पीडीएफ का दिक्कत है, चलेगा। ऐसा आप लोग के लिए कंटेंट लेके आए जो पूरा सिलेबस आपका कवर कर रहा है, पर्यावरण का हर एक एक टॉपिक के क्वेश्चन आपको कवर करें, पूरा अंतिम तक बने रहिएगा। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा वनों के नुकसान का कारण नहीं बनता? नहीं शब्द बोला है, मतलब आपको निगेटिव बताना है। प्रजातियों का लुप्त होना, सूद का बढ़ता प्रयोग, बांधों का निर्माण और खनन, ईंधन की लकड़ियों का व्यापक उपयोग। तो कौन सा नुकसान का कारण नहीं होता? तो प्रजातियों का लुप्त होना ये वनों के नुकसान का कारण नहीं है, ठीक है। प्रजाति अगर लुप्त होंगे तो उससे वन को तो नुकसान नहीं होगा, ठीक है। बाकी ये सब चीज़ों से वन को नुकसान होता है, लकड़ियों को काटते हैं तो नुकसान होता है, बांध का निर्माण होता है तो पेड़ काट देते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन, इनमें से किस दिन को विश्व भर में विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में मनाया जाता है? पाँच जुलाई, दस जून, पाँच अक्टूबर, पाँच जून। तो पर्यावरण, विश्व पर्यावरण दिवस आपको पता है कि ऑप्शन नंबर डी पाँच जून है। चलिएगा आगे देखते हैं, इनमें से किसमें हम खारा पानी पारिस्थितिक तंत्र पा सकते हैं? किसमें खारा पानी वाला पारिस्थितिक तंत्र मिलेगा? वेटलैंड में, स्ट्रीम में, डेल्टा में, तटी उथला में। तो आपको जो खारा पानी वाला पारिस्थितिक तंत्र किससे मिलेगा ये बताना है, किसमें मिल सकता है? इसका सही answer option number C delta में। जो डेल्टाई क्षेत्र रहता है वहाँ खारा पानी वाला पारिस्थितिक तंत्र पाया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, विश्व में कुल कितने जैव पारिस्थितिक हॉट स्पॉट है? ये वाला क्वेश्चन आता है हमेशा, ध्यान रखिए कितने हॉट स्पॉट है, तो कितने हैं? छत्तीस है। या और अपडेट हो गए होंगे तो इसको अपडेट कर लीजिएगा। बाकी जो पिछले साल के डेटा के अनुसार है ये जैव विविधता हॉट स्पॉट कितने हैं, तो छत्तीस, थर्टी सिक्स। अगला क्वेश्चन, इनमें से सबसे अधिक प्राकृतिक रूप से होने, उपयोग होने वाली और बार बार आने वाली आपदा कौन सी है? तो प्राकृतिक रूप से कौन सी आपदा आती है और बार बार कौन सी आपदा आती है इसमें? सुनामी, सूखा, भूकंप, बाढ़। तो बार बार कौन सा आता है और प्राकृतिक रूप से आता है, ठीक है, तो कौन सा आता है? तो बाढ़। ये बाढ़ हमेशा भारत में देखे होंगे, बाढ़ हमेशा आती है, ठीक है। आपके जो बिहार वाले इलाका है, कोसी नदी है जो बिहार का शोक बोला जाता है, तो बाढ़ बार बार आता है और प्राकृतिक रूप से आता है। चलिएगा अगला क्वेश्चन देखते हैं। हम जैव ईंधन में अल्कोहल के कितने दो रूपों को शामिल करते हैं? किन दो रूपों को शामिल करते हैं जैव ईंधन के रूप में? किसको हम लोग यूज़ करते हैं? Methanol, ethanol, propanol, ethanol, propanol और मेथेनॉल, इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है, आपको पता है एक मेथेन का यूज़ करते हैं तो उस, ठीक है, तो उसी से आप लोग पकड़ना है मेथेनॉल। तो मेथेनॉल, इथेनॉल, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। मेथेनॉल और इथेनॉल, ये दोनों का उपयोग हम लोग जैव ईंधन के रूप में करते हैं, ठीक है। मेथेनॉल और इथेनॉल याद रखिएगा दोनों। अगला क्वेश्चन, इनमें से किस गैस को सरकार द्वारा प्रदूषण निवारण और नियंत्रण अधिनियम द्वारा जारी करने की अनुमति नहीं है? कौन सा गैस? क्वेश्चन क्या बोला, ध्यान से समझिएगा। सरकार द्वारा प्रदूषण निवारण नियंत्रण अधिनियम द्वारा जारी करने की अनुमति नहीं, कौन सा gas? Sulphur dioxide, carbon monoxide, nitrogen oxide, उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी, इन सभी को ही प्रदूषण प्रदूषित गैस माना जाता है जो पर्यावरण प्रदूषित करते हैं, तो इन सभी को उत्पाद करने में सरकार के द्वारा नियमों का पालन करना पड़ता है, ठीक है। तो sulphur dioxide, carbon monoxide, nitrogen oxide. चलेगा आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन, इनमें से किस वर्ष में वन संरक्षण अधिनियम संशोधन किया गया? संशोधन पूछा है ना, ध्यान रखिएगा। वन संरक्षण अधिनियम में संशोधन किया गया किस वर्ष में, जल्दी बताएंगे। तो कब किया गया था? अठहत्तर, अठासी, तिरसठ, बयानबे, बावन, ठीक है, चार ऑप्शन है। तो जल्दी जल्दी कर रहे हैं, ठीक है, कुछ मिस्टेक हो जाएगा तो बता दीजिएगा, क्योंकि 500 क्वेश्चनों का सेट जरूर करना है, आज ही करना है, क्योंकि आपको पता चल गया होगा अगर पहला पार्ट देखेंगे, जितना ज़्यादा क्वेश्चन करेंगे उतना ही ज़्यादा कॉन्फिडेंस आता है और हर चैप्टर को हम लोग कवर करें। इसका सही आंसर 1988। देखिए पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब आया था? तो 1980 में आया था, ठीक है। इसमें छिहत्तर में भी आया था, 1976 वाला भी, वो ये वन है ना, पर्यावरण नहीं है, ध्यान दीजिएगा, उन्नीस सौ छिहत्तर पर्यावरण, ये वन संरक्षण, वन संरक्षण अधिनियम कब आया था? 1980 में। वन संरक्षण अधिनियम ध्यान दीजिए 1980। फिर इसमें क्या हुआ, 88 में क्या हुआ, संशोधन किया गया। तो पूछा क्या संशोधन, इसीलिए 1988 लिया गया ना। चलिएगा आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन सा तत्व पीने के पानी में मौजूद है जो कई घातक बीमारियों का कारण बन सकता है? फास्फोरस, कैल्शियम, हड़ताल, इनमें से कोई नहीं। तो बताना है कौन सा ऐसा तत्व है जो पीने के पानी में है जो बीमारियों का कारण बन सकते हैं, कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर सी आर्सेनिक। ये हड़ताल नहीं, यहाँ पे आर्सेनिक है, ठीक है, टाइपिंग मिस्टेक है, आर्सेनिक।
तो आर्सेनिक हमारे पीने के पानी में मौजूद रहता है, जो कई बीमारियों का कारण बन सकता है। चलिएगा अगला क्वेश्चन देखते हैं। हम स्वदेशी चिकित्सालय में इनमें से किस प्रजाति का प्रयोग करते हैं? किसका प्रयोग स्वदेशी चिकित्सालय में होता है? मतलब घरेलू जो आ, हम लोग नुस्खा वाला करते हैं ना, आयुर्वेदिक वाला, उसमें बबूल, ठीक, बबूल है, जी जी फस है, इमली है, इनमें से कोई नहीं। किसका प्रयोग करते हैं हम लोग? इन सभी का प्रयोग किया जाता है। अच्छा, उपयोग में से कोई नहीं बोला। ये क्वेश्चन को थोड़ा सा देखिएगा, थोड़ा सा मिस्टेक है इस क्वेश्चन में, ठीक है। चलिए इसको हटा दीजिए, इसको विलोपित कर दीजिए, थोड़ा सा मिस्टेक उपयोग में से कोई नहीं लिया इसमें का। अगला क्वेश्चन, इनमें से किसे डेट्रीवोर्स के नाम से भी जाना जाता है? ध्यान दीजिएगा, डेट्रीवोर्स। अपघटक को, मांसाहारी को, शाकाहारी को, इनमें से कोई नहीं। किसको बोला जाता है? डेट्रीवोर्स। तो अपघटक को बोला जाता है। तो एक नया नाम इसका याद रखिएगा, अपघटक को क्या बोला जाता है? डेट्रीवोर्स, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, बहुत फास्ट कर रहे हैं प्रश्न। अगला प्रश्न है, इनमें से किसे डेट्रीवोर्स के नाम से जाना जाता है? किसको? अपघटक को। चलिए आगे बढ़ते हैं, इनमें से कौन सा पवित्र उपवन विभिन्न जंगली पौधों के लिए जीन बैंक के रूप में कार्य करता है? क्वेश्चन ध्यान से सुनिएगा, क्वेश्चन थोड़ा सा हार्ड लगेगा। इनमें से कौन सा पवित्र उपवन विभिन्न जंगली पौधों के लिए जीन बैंक के रूप में कार्य करता है? क्या आंसर ले रहा है? दरवाजे ले रहा है, ठीक है। ये क्वेश्चन थोड़ा सा अलग हो गया, गलत है, ये भी लगता है एक, इसमें का ऑप्शन चेंज हो गया, ठीक है, इसको हटा दीजिए, विलोपित करिए। चलिए अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन सा देश दुनिया के विभिन्न बड़े बांधों का लगभग संतावन प्रतिशत हिस्सा बनाता है? देश में जितना भी बांध में उसका संतावन प्रतिशत अकेले हिस्सा कौन सा बनाता है? ब्राजील और भारत, जापान और भारत, चीन और भारत, ब्राजील और चीन। बांध की बात किया, बड़े बांध, जितना भी पूरे देश दुनिया में जो बड़े बड़े बांध बने हुए हैं उसका संतावन प्रतिशत हिस्सा इन दोनों में से कौन बनाता है? तो ये चीन और भारत। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है, चीन और भारत संतावन प्रतिशत हिस्सा अकेले बना लेता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ब्लर हो रहा होगा थोड़ा सा, पीडीएफ थोड़ा दिक्कत जा सकता है आपको देखने में, ध्यान से सुनिएगा। वातावरण में पोषक पदार्थों को पुनर्चक्रण करने में सहायक सुनिश्चित सूक्ष्म जीवों को किस रूप में परिभाषित किया जाता है? जो पोषक पदार्थ होता है उसको पुनर्चक्रण करते हैं उसको क्या बोलते हैं? उत्पादक, उपभोक्ता, अपघटक। तो अभी पढ़ गया अपघटक है, आपको पता है। अपघटक क्या करता है, उसको फिर से सुनियोजित करके मिला देता है पृथ्वी में। अगला क्वेश्चन, सभी चैप्टर क्वेश्चन हम लोग कवर कर रहे हैं ना। हरित उर्वरक किसके अपघटन से प्राप्त होता है? तो किसके अपघटन से हरित उर्वरक प्राप्त होता है? विशुद्ध मवेशी जानवर, हरे फलदार पौधों के अपघटन से, घरेलू सब्जियों के अवशेष से, तेली बीजों के भसी से।
तो हरित उर्वरक किससे प्राप्त होता है? तो हरित उर्वरक हमने हरे पौधे से ही मिलेगा ना, हरे फलदार पौधों के अपघटन से। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्न में से किसका प्रयोग जैविक नियंत्रण हेतु नहीं किया जाता? किसका प्रयोग हम लोग नहीं करते जैविक नियंत्रण हेतु? कीटभक्षी पक्षियों का प्रयोग, कीटभक्षियों का प्रयोग, फेरोमोन्स जाल का प्रयोग, कीटनाशकों का प्रयोग, नीम के उत्सर्ग का प्रयोग। निम्न में किसका प्रयोग जैविक नियंत्रण हेतु नहीं किया जाता, बताना है आपको। तो कीटनाशकों का प्रयोग बस हम लोग नहीं करते, कीटनाशकों का प्रयोग थोड़ी करेंगे भैया नियंत्रण में, ये तो नुकसान वाला चीज़ है। बाकी फेरोमोन्स जाल का प्रयोग करते हैं, कीटनाशकों का प्रयोग करते हैं, नीम के उत्सर्ग का प्रयोग करते हैं। अच्छा, कीट भक्षी प्रयोग करते हैं, मैं ऑप्शन इसको चुनना था, यही है कीटनाशक, इसमें ऑप्शन सी में है ना, ये कीट भक्षी, कीट भक्षी का प्रयोग करते हैं हम लोग, ठीक है। फेरोमोन्स जाल का प्रयोग करते हैं, नीम के उत्सर्ग का प्रयोग भी करते हैं, लेकिन कीटनाशकों का प्रयोग नहीं करते। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। मशरूम की खेती किसमें उपयोगी नहीं है पूछा है। बायोगैस उत्पादन में, अनाज रोगों का जैविकी नियंत्रण में, कृषिगत अपशिष्ट के पुनर्चक्रण में, कैंसर के रोकथाम में। तो मशरूम का खेती किसके लिए उपयोगी नहीं है पूछा है, तो किसका नहीं है? अनाज रोगों के जैविकी नियंत्रण में, इसमें बस प्रयोग नहीं, बाकी आपका बायोगैस उत्पादन में प्रयोग होता है, कृषिगत अपशिष्ट का पुनर्चक्रण में प्रयोग होता है, कैंसर के रोकथाम में भी प्रयोग होता है मशरूम, याद रखेंगे, ठीक है। लेकिन अनाज के जो रोग होते हैं अनाज में, उसके नियंत्रण के लिए इसका प्रयोग नहीं किया जाता। चलिए अगला देखते हैं, किसके द्वारा सीमित समय अवधि में पौधों के समरूप या प्रतिरूपों की एक बड़ी मात्रा प्राप्त की जा सकती है? चलिए बताएंगे। एक ही पौधों के बीजों की भारी मात्रा से तने को काटकर ऊतक संवर्धन प्रौद्योगिकी द्वारा, जल संवर्धक हाइड्रोपोनियस विधि द्वारा। क्वेश्चन क्या है उसको सुनने की कोशिश करेंगे ध्यान से, दिख नहीं रहा होगा, थोड़ा ब्लर हो रहा होगा। किसके द्वारा सीमित समय में पौधे के समरूप या प्रतिरूपों की एक बड़ी मात्रा प्राप्त, मतलब वही है कि उसका सम, समरूप हमको नए पौधे प्राप्त करना है, तो किससे? ऊतक संवर्धन प्रौद्योगिकी। इसके ऑप्शन नंबर सी इसका सही ऑप्शन आंसर है। ऊतक संवर्धन प्रौद्योगिकी के द्वारा एक सीमित समय में हम लोग पौधों के समरूप या प्रतिरूप की एक बड़ी मात्रा प्राप्त कर सकते हैं ऊतक संवर्धन प्रौद्योगिकी द्वारा, ठीक है। चलिए, बीटी बीज किससे संबंधित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बीटी, बी और टी, बीटी बीज किससे संबंधित है? चावल, धान, गेहूं, कपास, तिलहन बीज। तो बीटी बीज किससे संबंधित है? तो ऑप्शन नंबर सी कपास से संबंधित है, याद रखेंगे। बीटी बीज किससे संबंधित है? कपास से संबंधित है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। बीटी बीज वाला हो गया। फसलों का अध्ययन क्या कहलाता है?
अगला क्वेश्चन है, फसलों का अध्ययन क्या कहलाता है? पोमोलॉजी, एग्रोनॉमी, ऑलेरिकल्चर, फ्लोरिकल्चर। तो फसल के अंतर्गत किसको लेंगे? देखिए यहाँ पर दे ही दिया है, ये नहीं देना चाहिए था आंसर में, इसको डाल दिए तो पता चला है फसल का तो अनाज के क्या है, एग्रोनॉमी, ऑप्शन नंबर बी। फल का क्या है, पोम, पोमोलॉजी, ठीक है। सब्जी उत्पादन क्या है, ऑलेरिकल्चर। पुष्प का क्या है, फ्लोरिकल्चर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन जैव उर्वरक का चुनाव करें? जैव उर्वरक कौन सा है? कंपोस्ट, अमोनिया सल्फेट, मवेशी खाद, शैवाल व नीले हरे शैवाल। तो जैव उर्वरक की बात करें, जैव उर्वरक कौन सा आता है? तो ऑप्शन नंबर डी, शैवाल व नीले हरे शैवाल। आपको जैव उर्वरक बोला था, जैव उर्वरक के अंतर्गत ये आता है ना, उर्वरक तो सभी हैं लेकिन जैव उर्वरक के अंतर्गत शैवाल व नीले हरे शैवाल आते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्न में से निम्न में ऊतक संवर्धन की सही व्याख्या की। अभी हम लोग पढ़े ना ऊतक संवर्धन द्वारा क्या करते हैं, कोई भी पौधा है उसका सीमित समय में ज़्यादा से ज़्यादा प्रतिरूप निकालते हैं। देखिए भले आपको समझ में नहीं आएगा ऊतक संवर्धन क्या होता है कैसे होता है, लेकिन क्वेश्चन बनने लगेंगे आपको। अभी इससे पहले हम लोग एक क्वेश्चन के याद हो जाएगा आपको। अभी पढ़े ना कि, कि कोई पौधा है, अभी इसके समरूप बहुत सारी संख्या में पौधे हमको पैदा करना है, तो हम लोग ऊतक संवर्धन विधि का प्रयोग करते हैं, ठीक है। अभी उसी का फिर क्वेश्चन बना है, सही व्याख्या क्या है, तो इसका डायरेक्ट हम लोग देखते हैं तो कृत्रिम माध्यम से प्राणी का जो बढ़ाते हैं, अप्राकृतिक या कृत्रिम माध्यम से उसको पैदा करते हैं। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी, अप्राकृतिक कृत्रिम माध्यम में प्राणी ऊतकों के संवर्धन विज्ञान को ही बोला जाता है ऊतक संवर्धन, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, किस औषधि पौधे का प्रयोग त्वचा की सुरक्षा के लिए किया जाता है? तो त्वचा की सुरक्षा के लिए किस औषधि प्रयोग का किया जाता है? सिनकोना, आंवला, एलोवेरा, राउलुल्फिया। तो आपको पता है कि हम लोग चेहरे में क्या लगाते हैं त्वचा के लिए, एलोवेरा लगाते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एलोवेरा। घृत कुमारी भी बोला जाता है ना, तेल आता था पहले घृत कुमारी का, एलोवेरा का ही है। अगला क्वेश्चन, एक वार्षिक अवधि में भूमि के विशिष्ट क्षेत्र में एक से अधिक फसलों के उत्पादन को क्या कहते हैं? मतलब एक ही साल में एक ही भूमि में एक से अधिक फसल उत्पादन करें तो उसको क्या कहते हैं? एक फसलीय, बहुफसलीय, द्विगुणी फसलीयकरण, त्रिफसलीकरण। तो आपको पता है कि एक से अधिक उत्पादन करें उसको बहुफसलीकरण कहेंगे। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन, सूक्ष्म जीवों द्वारा जैविक यौगिकों से अल्कोहल उत्पादन की प्रक्रिया किस नाम से जानी जाती है? दलहन, किण्वन, अवायवीय श्वसन, वायवीय श्वसन। तो जो एल्कोहल उत्पादन की प्रक्रिया किस नाम से जानते हैं? तो एल्कोहल किस बनते तो किण्वन से बनता है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। सूक्ष्म यौगिकों द्वारा जैविक यौगिकों से अल्कोहल उत्पादन की प्रक्रिया को किण्वन कहते हैं। अगला क्वेश्चन, बायोडीजल किससे उत्पादित किया जाता है? मी, मिटार्सी, मेटेसी, मालवेसी, लिलियोसी, यूफो, यूफोरबिएसी। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी। देख लीजिएगा, उच्चारण को ध्यान दीजिएगा आप लोग, मेरा उच्चारण ऊपर नीचे हो रहा है क्योंकि लंबा क्लास हो चुका है, ठीक है। बायोडीजल किससे उत्पादित किया जाता है? बायोडीजल किससे बनता है? यूफो, यूफो यूफोरबिएसी, देख लीजिएगा उच्चारण को, ठीक है। चलिएगा अगला क्वेश्चन, वह कौन सा एंजाइम है जो दूध को दही में स्कंदित कर देता है? कौन सा एंजाइम जो दूध को दही में बदलता है? रेनिन, पेप्सिन, रेनिन, साइट्रेसिन। तो आपको पता है कि दूध से दही में बनता है आपका रेनिन के द्वारा। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस वृक्ष की छाया से क्यूनोन निष्कर्षण किया जाता है? क्यूनोन, यूकेलिप्टस, सिनकोना, नीम, सीडर। तो क्यूनोन, ध्यान दीजिएगा इसको, क्यूनोन, क्यूनोन किस बीमारी के लिए उपयोगी है क्यूनोन, बताइएगा। इसका सही answer option number B cinchona. Cinchona के पौधे से क्यूनोन का उत्पादन किया जाता है, ठीक है। चलिए अगला, च्युइंगम किससे बनता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बढ़िया बताइए, बढ़िया क्वेश्चन है। च्युइंगम किससे बनता है? रेजिन से, टेनिन से, लेटेक्स से, गम से। आपको बताना है च्युइंगम किससे बनता है, जल्दी बताइए। तो किससे बनता है च्युइंगम? तो च्युइंगम बनता है लेटेक्स से। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है, लेटेक्स से। याद रखिए आप लोग जितने लोग भी च्युइंगम खाते हैं, च्युइंगम किससे बनता है? लेटेक्स से बनता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से किस प्राणी को किसानों का मित्र कहा जाता है? तो किसानों का मित्र किसको कहता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी चैप्टर क्वेश्चन हम लोग कवर करें, पाँच सौ क्वेश्चनों का आज कवर कर लेंगे दो क्लास मिला के, ठीक है। निम्न में से किस प्राणी को किसानों का मित्र कहा जाता है? लगभग सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन हो चुके होंगे। किसको बोलते हैं किसानों का मित्र? आपको पता है केचुआ को बोला जाता है, तो ऑप्शन पढ़ने की जरूरत नहीं, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर केचुआ। अगला क्वेश्चन, जो बेकरी होता है, ठीक है, बेकरी जहाँ केक वेक बनता है, ब्रेड बनता है, ब्रेड कैसे फूलता है? तो बेकरी ईस्ट का प्रयोग ब्रेड बनाने में किया जाता है। क्यों ईस्ट का प्रयोग करते हैं जो ब्रेड बनाते हो? ब्रेड को कठोर बनाने के लिए, ब्रेड को नर्म तथा स्पंजी बनाता है, भोजन के मान में वृद्धि करता है, ब्रेड को तरोताजा बनाता है। आपको पता है उसको नर्म बनाना है, स्पंजी बनाना है, फुलोना है, तो उसका ईस्ट का प्रयोग करते हैं। ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्न में कौन जैविक रूप से अपघटन योग्य है? तो इसमें किसको जैविक रूप से अपघटन हो जाएगा, जो नष्ट हो सकता है? चमड़े की बेल्ट होगा नष्ट क्या, चांदी की परत, लोहे की कील, प्लास्टिक कागज। तो अपने आप जो हो जाएगा जैविक रूप से क्या होगा? तो चमड़े का बेल्ट बस होगा भाई, बाकी चीज़ तो नहीं हो पाएगी, ये नष्ट होगा ही नहीं, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए चमड़े की बेल्ट जैविक रूप से होगा, बाकी को आपको अजैविक रूप से रासायनिक विधि द्वारा करना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन, ठोस अपशिष्ट को अभेद पदार्थों से आवरणीकृत करने को किस नाम से जाना जाता है? रासायनिक स्थिरीकरण, भूमि भराव, ढकना, कैप्सूलीकरण। तो ठोस अपशिष्ट को अभेद पदार्थों से आवरणीकृत, आवरण वाला ना, आवरणीकृत करने को किस नाम से जाना जाता है? तो उसको कहते हैं कैप्सूलीकरण।
ठीक है, कैप्सूलीकरण में पैक कर देते हैं उसको वो, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। भोपाल गैस त्रासदी का मुख्य उत्तरदायी प्रदूषक क्या था? तो क्या कौन सा गैस बना था? मिथाइल आइसोसाइनेट, सभी को पता होगा भोपाल गैस त्रासदी, तो methyl isocyanate option number A ही इसका सही आंसर है। जल्दी करें हम लोग, ठीक है, आपको भले समय नहीं दे रहे हैं आंसर के लिए, क्योंकि हमको 500 क्वेश्चन जल्दी जल्दी कवर करना है, थोड़ा सा और बचा, ज़्यादा नहीं बचे। प्राकृतिक पर्यावरण दर्शाता है, क्या दर्शाता है? मानव गतिविधियों में अहस्तक्षेपित जीवित सजीवों तथा निर्जीवों से युक्त भूमि का भाग, वनी वातावरण, जंगल या वन में पौधे एवं जानवरों के रूप में, किसी भूभाग, झील अथवा समुद्र को। तो प्राकृतिक पर्यावरण के अंतर्गत किसको बोलते हैं? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए ही है। मानव गतिविधियों में अहस्तक्षेपित, मानव मानव के द्वारा हस्तक्षेप नहीं करेंगे, ऐसा भूमि जिसे मानव हस्तक्षेप नहीं करेगा, जीवित सजीव निर्जीव से युक्त उस भूमि को परि-, प्राकृतिक पर्यावरण के रूप में दर्शाया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। अब एशियाई शेर हैं, क्या है एशियाई शेर? क्या हो गया अभी? गंभीर खतरे में, संकट में या खतरे में या जंगल में दुर्लभ या विलुप्त हो गए या असुरक्षित। जो एशियाई शेर है किस कैटेगरी में अभी रखे गए हैं? तो एशियाई शेरों को अभी ऑप्शन बी संकट में या खतरे में रखा गया है, ठीक है। चलिए आगे चलते जाते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। किस पारिस्थितिक तंत्र में घास भूमि प्रदेश को सम्मिलित किया जाता है? किस पारिस्थितिक तंत्र में घास की जो भूमि होती है उसको शामिल किया जाता है? समुद्री में, शुद्ध जल में, भूमंडल में, अप्राकृतिक या कृत्रिम में। तो घास भूमि को किसमें शामिल करते हैं? तो ये कहते हैं भूमंडल में। याद है ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है, भूमंडल पारिस्थितिक तंत्र में घास भूमि को शामिल किया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ब्लर दिख रहा होगा, निम्न कौन सा वायु प्रदूषण का संकेतक है? ये क्वेश्चन कर चुके हैं, थोड़ा सा घुमा के दिया हुआ है, इसी चीज को समझा करिए आप लोग। वहाँ पे पूछा था लाइकेन किसका संकेतक है, तो वायु प्रदूषण का आया था। यहाँ पे पूछ दिया गया वायु प्रदूषण का एक संकेतक कौन है, तो लाइकेन है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, निम्न में से किसे पर्यावरणीय लेखा परीक्षण सम्मिलित नहीं किया गया है? पर्यावरण लेखा परीक्षण में सम्मिलित नहीं किया गया है किसको? प्रदूषण निगरानी योजनाओं को, सरकारी एजेंसियों की सुरक्षा को, उद्योग श्रमिकों की सुरक्षा उपबंध को, विष रसायनों के संग्रहण को, किसको शामिल नहीं किया गया? तो ऑप्शन नंबर बी सरकारी एजेंसियों की सुरक्षा, इसको सम्मिलित नहीं किया गया, बाकी ये सभी चीज़ों को सम्मिलित किया गया है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में कौन प्रदूषण का कारण नहीं है? नहीं है पूछा, ध्यान रखिएगा। पेट्रोल का जलना, सूर्य ऊर्जा का प्रयोग, रबड़ का जलना, उपरोक्त सभी। तो सूर्य ऊर्जा का प्रयोग प्रदूषण नहीं फैलाता, आपको पता है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, पर्यावरणीय प्रदूषण का नियंत्रण किसके द्वारा किया जा सकता है? बताइएगा, जो पर्यावरण प्रदूषण है उसका नियंत्रण किसके द्वारा किया जा सकता है? परमाणु विस्फोट की जांच के द्वारा, विद्युत वाहनों का विनिर्माण, सीवेज मलजल के उपचार के द्वारा, उपरोक्त सभी। तो पर्यावरण प्रदूषण का नियंत्रण किसके द्वारा किया जा सकता है? तो उपरोक्त सभी के द्वारा पर्यावरण प्रदूषण को नियंत्रित किया जा सकता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
कार्बन मोनोऑक्साइड, ठीक है, सीओ की बात किया, विषाक्तता में सुरक्षा किस प्रकार की जा सकती है, तो बताना है आपको कैसे हम लोग उससे बच सकते हैं। कार्बन मोनोऑक्साइड सीओ प्रभावित व्यक्ति को ताज़ी ऑक्सीजन में लेकर, मक्खन खिलाकर, नींबू जल का सेवन, मल्टीविटामिन के प्रयोग द्वारा। तो कोई व्यक्ति जो कार्बन मोनोऑक्साइड के संपर्क में आ चुका है तो उसको तुरंत सुरक्षा देने के लिए कैसे करेंगे, तो उसको हम लोग ताज़ी ऑक्सीजन वाले जगह में लेके जाएंगे। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है, प्रभावित व्यक्ति को ताज़ी ऑक्सीजन में लेकर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, जल्दी जल्दी कर रहे हैं ताकि 500 क्वेश्चन अभी कवर हो जाए। भारत में स्थित बायोस्फीयर रिजर्व अर्थात सुरक्षित जीवमंडल की कुल संख्या कितनी है? तो कितने बायोस्फीयर रिजर्व भारत में? तो अभी आया अट्ठारह। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से उद्योग से निकलने वाले प्रदूषित जल के प्रदूषण की जांच के लिए कौन सी जंगली घास का प्रयोग में लाया जाता है? तो जल है उसको प्रदूषित है कि नहीं अगर चेक करने के लिए कौन से घास का प्रयोग करते हैं? पॉर्थेनियस, एलिफेंट, हाथी घास जिसको बोलते हैं, जलकुंभी, ए और बी दोनों। तो किसका प्रयोग करते हैं जल प्रदूषण है कि नहीं बताने के लिए? तो जलकुंभी का प्रयोग किया जाता है। अगर जलकुंभी है उस जल, जल में तो वहाँ मतलब कि प्रदूषण नहीं है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसके सहायता से जैव निम्नीकरण अपशिष्टों को सरल उपयोगी पदार्थों में परिवर्तित किया जाता है? जैव निम्नीकरणीय अपशिष्टों को सरल उपयोगी पदार्थों में परिवर्तित किया जाता है किसके कारण? न्यूक्लियर प्रोटीन, रेडियो सक्रिय पदार्थ, वायरस, बैक्टीरिया। तो आपको पता है कि जो बैक्टीरिया होते हैं वो सरल पदार्थों में जटिल पदार्थों को परिवर्तित कर देते हैं। मतलब जो जटिल पदार्थ रहते हैं जैव निम्नीकरण अपशिष्ट, उसको सरल उपयोगी पदार्थों में परिवर्तित कौन करता है? बैक्टीरिया के द्वारा किया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, बस ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा बचा है, पंद्रह मिनट के और फिर पाँच हम लोग का जो दोनों क्लास मिला पाँच सौ क्वेश्चन सेट कंप्लीट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, शीत की ऋतु के समय प्राणियों की निष्क्रियता अवधि क्या कहलाती है? एसिप्टेशन, सुस्ती स्थिरता, सुसुप्त अवस्था, उत्याम पुनर्जनन, मुकुलन उत्परिवर्तन। ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं जो आपको पूरा समझ ही नहीं आता, पढ़ने के बाद भी ऊपर से चले जाता है। ध्यान से पढ़िए। शीत ऋतु के समय जो प्राणियों की निष्क्रियता रहती है, जो ठंड के समय कुछ प्राणी आते हैं जो एकदम घुसे बैठे पड़े रहते हैं, कुछ नहीं करते, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं? तो उसको बोलते हैं ऑप्शन नंबर बी सुसुप्त अवस्था, ठीक है, सुसुप्तावस्था बोला जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन, पृथ्वी पर जनसंख्या वृद्धि अधिक बढ़ सकती है यदि हम क्या करेंगे? जनसंख्या वृद्धि को बढ़ाने के लिए यदि हम मटन मांस खाते हैं, अंडा खाते हैं, पादप उत्पाद खाते हैं, क्या खाएंगे तो जनसंख्या बढ़ जाएगी? तो क्या खाएंगे? तो पादप उत्पाद को खाएंगे तो जनसंख्या बढ़ेगा ही, ठीक है। मटन मांस खा देते हैं तो जीव कम हो रहा है ना, अंडा खाएंगे तो भी कम हो रहा है, सीख खाएंगे तो भी कम होगा, लेकिन पादप उत्पाद खाएंगे तो उससे जनसंख्या बढ़ सकती है। बढ़िया क्वेश्चन है, ध्यान देखिएगा।
चलिए अगला क्वेश्चन। अच्छा यहीं तक क्वेश्चन है, कंप्लीट कर लिया हम लोग ने। और भी कुछ क्वेश्चन रहेंगे तो मैं एक, एक सेट और ले लाऊंगा। लगभग एक घंटे आज क्वेश्चन किए, पता नहीं चला, लेकिन हम लोग डेढ़ सौ से प्लस डेढ़ सौ से दो सौ लगभग क्वेश्चन तो हो ही गए होंगे, ठीक है। और पिछले क्लास में भी हम लोग पर्यावरण का किए थे, पाँच सौ क्वेश्चनों का टारगेट था। दो क्लास को है, पार्ट वन पार्ट टू दोनों देखिएगा तब जाके आपका कवर होगा, पार्ट वन और पार्ट टू। बाकी मैं फिर से एक और पार्ट और कोशिश करूंगा, कल हो जाए या कल दोपहर में ही। अभी लगातार क्लासेस हो रहे हैं तो आप लोग ध्यान से जुड़े रहा करें, एक के बाद एक क्लासेस कंटिन्यू होते जा रहे हैं, ठीक है। तो अगला पार्ट इसका कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। चलेगा, तो क्लास को शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा ताकि जो भी अपडेट हो आपको सही समय पे मिल जाए। तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा, ठीक है।